नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे IPO stock strategy के बारे में। आप IPO अप्लाई करते हैं, पंद्रह दिनों तक आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में ब्लॉक रहता है, फिर IPO का अलॉटमेंट रिजल्ट निकलता है और पता चलता है कि आपको जो है IPO नहीं मिला है, तो आपका मूड जो है ऑफ हो जाता है और आप जो है ये कोसते हैं कि यार क्या गलती हो गई कि मुझे IPO नहीं मिला। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने एक ऐसी Strategy लेकर आया हूं जिसको यदि पूरा आप कंप्लीट देखते हैं और एनालिसिस करते हैं तो निश्चित तौर पे IPO आपको अलाट हो या ना हो, IPO लिस्ट होने के बाद जो है आप आराम से विद इन वन वीक के अंदर जो है आप पंद्रह से बीस परसेंट का रिटर्न जो है आराम से निकाल सकते हैं। देखिए, IPO में होता क्या है कि IPO में लोग कोई भी स्टॉक हो, किसी भी कंपनी का IPO इसलिए अप्लाई करते हैं क्योंकि उस समय उसका ग्रे मार्केट प्रीमियम थोड़ा सा कॉस्टली होता है और लिस्टिंग गेन के लिए ज़्यादातर रिटेल निवेशक जो है IPO में अप्लाई करते हैं। और बाय the way IPO का जो होता है अलॉटमेंट, वो लॉटरी सिस्टम के कंप्यूटराइज लॉटरी सिस्टम के द्वारा जो है IPO अलाट होता है। तो उसमें भाग्य का सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है। तो भाग्य हमेशा साथ नहीं देता है। लेकिन आज मैं आप लोगों के सामने ये जो Strategy बता रहा हूँ इसको बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जो ये आप कैंडल देख रहे हैं, बिल्कुल ऐसा ही कैंडल जो है या इससे डिफरेंट भी बन सकता है, हालांकि ये बुलिश कैंडल है। तो जब स्टॉक मार्केट में IPO लिस्ट हो तो पहले दिन के कैंडल का हाई और लो पॉइंट नोट कर लीजिए। यदि डिस्काउंट में लिस्टिंग होता है तो इस प्रकार का कैंडल बनेगा। तो जब भी आ, कोई भी IPO जिस दिन लिस्ट हो, आपको करना क्या है कि आपको IPO का पहला दिन समाप्त होने के बाद जो है IPO का आ, पहले दिन का हाई और लो पॉइंट जो है नोट कर लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ से जो है जो हमारी Strategy है वो काम करेगी। यहाँ पर दो चीज़ आप नोटिस करेंगे कि जब हाई ब्रेक करेगा तब जो है इस Strategy को आपको एग्जीक्यूट करना है, उससे पहले आपको कुछ नहीं करना है। तो मैं एग्जांपल के लिए आप लोगों के सामने यहाँ पर सोना कॉमस्टोर, सोना बी एल डब्ल्यू का जो IPO आया था, इसी साल IPO आया था। तो पहले दिन का कैंडल दोस्तों कितने दिनों के बाद ब्रेक हुआ? पहले दिन का कैंडल ब्रेक हुआ दोस्तों तकरीबन जो है एक हफ्ते के बाद, यानी तीन सौ पचपन रुपये का लेवल जैसे ही इस स्टॉक ने क्रॉस किया, आप देख सकते हैं कि with in with in one week के अंदर, विद इन वन मंथ के अंदर ये चार सौ पचास रुपये के लेवल तक गया था। फिर दूसरा IPO आया था दोस्तों श्याम मेटॉलिक, ये तो आपको पता ही होगा। फिर इसका पहले दिन का हाई और लो हम नोट कर लेंगे और जैसे ही हाई ब्रेक किया, देखिए चार से पाँच दिनों के अंदर अंदर स्टॉक ने चार सौ रुपये के लेवल से कहाँ साढ़े चार सौ रुपये तक भी गया था।
तीसरे स्टॉक के बारे में बताऊंगा, इसका भी IPO आया था और इसका IPO पिछले साल आया था, रूट मोबाइल। आप बोलेंगे तो बुलिश मार्केट है, पिछली बार तो बीरिश मार्केट था ना। तो रूट मोबाइल का पहले दिन का जो IPO आया था वो जो है रेड कैंडल बनी थी, लेकिन जैसे ही उसका तीसरे दिन हाई ब्रेक हुआ, देखिए स्टॉक कहाँ तक गया था, तकरीबन नौ सौ अस्सी रुपये के करीब में गया था। भयंकर रिटर्न आपको तीन से चार दिनों के अंदर अंदर मिल सकता है। बस आपको यही काम करना है कि पहले दिन का हाई और लो नोट कर लेना है, जैसे ही हाई हाई ब्रेक हो आपको जो है तुरंत इसमें अपना पोजीशन ले लेना है। चौथे स्टॉक जो इसी साल लिस्ट हुआ था, Lakshmi organisation, Lakshmi organisation Lakshmi organic chemical. तो हालांकि स्पेलिंग में मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया है, ओ की जगह आई लिखना चाहिए, लेकिन देखिए जैसे ही इसने एक सौ पचहत्तर रुपये का लेवल क्रॉस किया, देखिए स्टॉक कहाँ रॉकेट बन गया। लेकिन इसमें तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक जो केमिकल स्टॉक है पूरे मार्केट में छाया हुआ है। अगला जो IPO लिस्ट हुआ था दोस्तों, इसको भी आपको याद होगा, इसी साल मार्च में लिस्ट हुआ था, मटार टेक्नोलॉजी। देखिए कितने दिनों तक नीचे कंसोलिडेट करता रहा, लेकिन जैसे ही अप, अपना जो है पहले दिन का हाई ब्रेक करता है, उसके बाद देखिए मात्र तीन दिनों के अंदर अंदर तीस से पैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया इसने मटार टेक्नोलॉजी ने। तो आपको यही करना है कि पहले जो है फर्स्ट डे का हाई नोट कर लेना है और लो नोट कर लेना है। जैसे ही हाई के ऊपर इसने अपनी क्लोजिंग दी, आपको तुरंत जो है उसमें पोजीशन बनाना है। चौथे ये, ये जो IPO है इसी साल आया था, बारबेक्यू नेशन का। इसका भी देख सकते हैं कि जैसे ही पहले दिन का छः सौ रुपये लेवल क्रॉस हुआ, कहाँ तक गया था, साढ़े आठ सौ रुपये के लेवल तक गया था, मात्र तीन दिनों के अंदर अंदर। तो बस एक सिंपल सी Strategy है, आप ध्यान नहीं देते हैं, आप IPO के चक्कर में रहते हैं, IPO अप्लाई कीजिए कोई बात नहीं, नहीं मिलता है तो इस Strategy को जो है आप एक बार बैक टेस्ट कीजिए। मैं यहाँ पर जितना भी डेटा है बैक टेस्ट है, तो ये IPO की जो Strategy है यदि इसको आप फॉलो करते हैं तो मार्केट से एक अच्छा खासा मुनाफा जो है आप ले सकते हैं, यदि आपको IPO अलॉट नहीं हुआ है तो। तो यदि आप ऐसी Strategy चाहते हैं कि मैं डेली कंटिन्यू जो है आपके सामने प्रेजेंट करता रहूं, तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को इतना लाइक कीजिए, कम से कम एक हज़ार लाइक आप करेंगे तो मैं हर शनिवार और रविवार को ऐसे ही Strategy जो है आप लोगों के लिए बनाकर लाता रहूँगा। तो इसका टारगेट रखते हैं एक हज़ार लाइक का। यदि एक हज़ार लाइक कंप्लीट होता है तो जो कोर्सेज में आपको सिखाए जाते हैं, जो चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख ले के लोग सिखाते हैं, मैं आपको जो है शनिवार और रविवार के दिन, जिस दिन स्टॉक मार्केट क्लोज होता है, ऐसी ही Strategy आप लोगों के सामने लाऊंगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। और एक आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एक्सारो टाइल्स जो इसी महीने इसका IPO आया था, अभी ये ब्रेक होने वाला है। इस पर जो है चाहे तो आप जो है अपना ये Strategy जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब ये ब्रेक होने वाला है। एक सौ बत्तीस रुपये के ऊपर जिस दिन एक्सारो टाइल्स ने अपनी क्लोजिंग दे दी, वहाँ से ये रॉकेट बनता हुआ आपको दिखाई देगा। तो एक्सारो टाइल्स को जो है आप अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और अपने रडार पर चढ़ा लीजिए एक्सारो टाइल्स लिमिटेड को। और ये नोटिस कीजिए कि पहले दिन का जो हाई था एक सौ बत्तीस रुपया, यदि उसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो आप खुद नोटिस कर लीजिएगा कि तीन से चार दिनों में ये जो शेयर है आपको कितना रिटर्न देता है। उसके बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, यदि आप IPO से दुखी थे और आपको IPO न मिलने का गम था तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप काफ़ी खुश हो गए होंगे और IPO मिले या ना मिले, ये Strategy जो है आप ज़रूर अप्लाई करेंगे। देखिए, मार्केट में पैसा कमाना बहुत सिंपल है, लेकिन हम क्या करते हैं, सिंपल तरीकों को नहीं ढूंढते हैं। हम जो है बुलिंजर बैंड, MACD, RSI, फलाना ढकाना दुनिया भर का इंडिकेटर पढ़ लेते हैं और किसी भी एक इंडिकेटर पे हम अच्छे से काम नहीं करते हैं। हमको क्या चाहिए कि कोई ऐसा फार्मूला मिल जाए, कोई ऐसी जड़ी बूटी मिल जाए जिसको हमें जो है तुरंत पैसा मार्केट में डबल हो जाए। तो ऐसा नहीं होता है, मार्केट में रिसर्च करना पड़ता है। जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं और जितने बड़े बड़े ब्रोकरेज हैं, जितने बड़े बड़े F I I, D I, H N I हैं, वो रिसर्च करते हैं, उसके बाद जो है पैसा कमाते हैं। तो आपको स्टॉक मार्केट में पहले रिसर्च करना पड़ेगा, रिसर्च करेंगे तभी जाकर जो है आपको मोटा मुनाफा मिलेगा। नीचे कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि ये वीडियो आप लोगों के लिए किस प्रकार से फ़ायदेमंद है और वीडियो आपको कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इस वीडियो का जो टारगेट है दोस्तों एक हज़ार लाइक का, वो मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग इसे ज़रूर पूरा करेंगे। यदि आप शनिवार तक, इस शनिवार तक पूरा कर देते हैं तो मैं आने वाले शनिवार और रविवार को आपको ऐसे ही Strategy जो है बनाकर देता रहूँगा। तो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जो IPO में अप्लाई किए और उनको शेयर जो है अलाट नहीं हुआ। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।